दिल्ली-एनसीआर में पारा पिछले कई दिनों से चढ़ा हुआ था, लेकिन इस बारिश के बाद लोगों को गर्मी से राहत मिली है। हालांकि कुछ इलाकों में जल जमाव जैसी स्थिति भी उत्पन्न हो गई है। Delhi के अलग अलग इलाकों से ये खूबसूरत सी तस्वीरें आपके सामने। कुछ दिनों से लगातार पारा हाई चल रहा था और ऐसे में कल से ही बारिश का सिलसिला शुरू हुआ और आज सुबह से झमाझम बारिश हो रही है।
मानसून को दस्तक दिए हुए तकरीबन दो महीने से ज्यादा का वक्त हो गया है, लेकिन राजधानी Delhi में हर दिन बारिश जो आती है वो एक सिस्टम की नई पोल खोलती है और ऐसी ही सिस्टम की पोल खोलती हुई तस्वीर आज हम आपको Delhi के I T O से दिखाते हैं। जी हाँ, इस वक्त जो आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर तस्वीर देख रहे हैं ये I T O का वो मुख्य रास्ता है जहां से एक दिन में कई हजार गाड़ियां गुजरती हैं और आज थोड़ी सी बारिश ने इस I T O के मुख्य रास्ते का क्या हाल कर दिया है ये आप तस्वीरों में देखकर अच्छे से अंदाजा लगा सकते हैं। पूरी सड़क पे जल जमाव की स्थिति बनी हुई है और जितनी भी गाड़ियां यहां से गुजर रही हैं वो आप देख सकते हैं किनारे होके, यानी कि सिर्फ एक लाइन में धीरे धीरे इस पानी को चीरती हुई आगे की तरफ बढ़ रही हैं। लेकिन जो दो पहिया वाहन है उनके लिए तो मुसीबत और ज्यादा बड़ी है। यहाँ से लेफ्ट लेके अगर आप आई जी स्टेडियम की तरफ जाएंगे तो वहां भी जल भरा हुआ है पूरी सड़क पर। तो कुछ ऐसी स्थिति ना सिर्फ Delhi के I T O पर बनी हुई है बल्कि Delhi में काफी जगह Waterlogging की यही तस्वीर देखने के लिए मिल रही है। कैमरा पर्सन राजेश पांडे के साथ मध्य एबीपी न्यूज Delhi.
तो देखिए, तस्वीरों के जरिए आपने देखा, मधिया ने आपको बताया कि कैसे हालात भी बिगड़ जाते हैं, भले ही राहत जरूर मिलती हो गर्मी से। अब कुछ और तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। Minto road, Zakir Hussain road, Tilak bridge, Rohini, Lajpat Nagar, Azadpur Mandi हो, वजीराबाद या फिर प्रगति मैदान। और ये Delhi के अलग अलग हिस्सों की तस्वीरें हैं। बारिश के बाद मौसम जरूर सुहाना होता है, लेकिन कई तरह की दिक्कतें Delhi वालों के लिए सामने हैं।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।